तीसरे कारकाल की शपत ग्रहान करने के बाद पहले दस दिनों में ही नालंदा आने का आउसर मिला है कि यह मेरा सोभवेग्य तो है ही मैं इसे भारत की विकास यात्रा के कि एक शुप संकेत के रूप में देखता हूं नानन्दा यह केवन नाम नहीं है नालंदा एक पहचान है एक सम्मान है नालंदा एक मुल्य है नालंदा एक मर्त्र है गवरव है गाथा है नालंदा है उद्गोश इस सत्यका की आग की लप्तों में पुस्त के भले जल जाएं लेकिन आग की लप्ते ज्यान को नहीं मिटा सकते नालंदा के दोंस ने भारत को अंदकार से भर दिया था अब इसकी पुनर्थापना भारत के स्वनिम यूग की शुरुआत करने जा रहा है साथियों अपने प्राचिन अवसेसों के समीप नालंदा का नवजागरां यह नया केंपस विश्व को भारत के सामर्थ का परिचय देगा नालंदा पताएगा जो राष्ट मजबूत मानविय मुल्यों पर खड़े होते हैं वो राष्ट इतिहास को पुनर्जिवित करके बहतर भविश्की नीव रखना जानते हैं और साथ्यों नालंदा केवल भारत के ही अतीत का पुनर्जागरण नहीं है इसमें विश्व के एशिया के कितने ही देशों की विरासत जुड़ी हुई है एक उनिवर्सिटी केंपस के इनोग्रेशन में इतने देशों का उपस्तित होना यह अपने आप में अभूत पूर्वा है नालंदा उनिवर्सिटी के पुनर्ण निर्मान में हमारे साथी देशों की भागिदारी भी रही है मैं इस अवसर पर भारत के सभी मित्र देशों का आप सभी का अभिनंदन करता हूं मैं बिहार के लोगों को भी बढ़ाई देता हूं बिहार अपने गव्रव को वापस लाने के लिए जिस तरह विकास की रह पर आगे बढ़ रहा है नालंदा का यह केंपस उसी की एक प्रेणा है साथियों हम सभी जानते हैं कि नालंदा कभी भारत की परंपरा और पहचान का जीवंत केंद्र हुआ करता था नालंदा का अर्थ है न अलम ददाती इती नालंदा अर्थात जहां सिख्षा का ग्यान के दान का अवीरल प्रवाह हो कि सिख्षा को लेकर कि एजुकेशन को लेकर कि यही भारत की सोच रही है कि सिख्षा कि सीमाओं से परें नफा नुक्सान के नजरिये से भी परें सिख्षा ही हमें गड़ती है विचार देती है और उसे आकार देती है प्राची नालंदा में बच्चों का एड्मिशन उनकी पहचान उनकी नेस्नालिटी को देकर नहीं होता था हर देश हर वर्क के युवाहें आते थे नालंदा विश्वविध्धाले के इस नए केंपस में हमें उसी प्राची निववस्ता को फिर से आदुनेक रूप में मजबूती देनी है और मुझे ये देखकर खुशी है कि दुनिया के कई देशों से हां स्टूडंस आने लगे हैं यहां नालंदा में बिश से जादा देशों के स्टूडंस पढ़ाई कर रहे हैं यह बसुधेव कुटुमकब की भावना का कितना सुन्दर प्रतीक है साथियों मुझे विश्वास है आने वाले समय में नालंदा उनिवर्सिटी फिर एक वार हमारे कल्चरल एक्षेंग का प्रमुक सेंटर बनेगी यहां भारत और साउथ इस्ट एशन देशों के आट वर्क के डॉक्कुमेंटेशन का काफी काम हो रहा है यहां Common Archival Resources Center की साप्रा भी की गई है नालंदा उनिवर्सिटी आश्यान इंडिया उनिवर्सिटी नेट्वर्क बनाने की दिसा में भी काम कर रही है इतने कम समय में ही कई लीडिंग ग्लोबल इंस्टिजूशन यहां एक साथ आये हैं एक ऐसे समय में जभी कीसवी सदी को एशिया की सदी कहां जा रहा है हमारे ये साजा प्रयास हमारी साजी प्रगती को नई उर्जा देंगे साथियों भारत में सिख्षा मानवता के लिए हमारे योगदान का एक माध्यम मानी जाती है हम सिखते हैं ताकि अप्वे ज्यान से मानवता का भला कर सके आप देखिए अभी दो दिन ही के बाद ही 21 जून को इंटरनेशनल योगा रहे है आज भारत में योग की सेंकड़ो विधाय मुझूद है हमारे रुश्यों ने कितना गहन सोद इसके लिए किया होगा लेकिन किसी ने योग पर एक आधिकार नहीं बनाया आज पुरा विश्व योग को अपना रहा है योग दिवस एक बैश्विक उत्सव मन गया है हमने अपने आयुर्वेद को भी पूरे विश्व के साथ साहजा किया है आज आयुर्वेद को स्वस्त जीवन के एक स्त्रोथ के रूप में देखा जा रहा है सस्टेनेबल लाइफस्टाइल और सस्टेनेबल डेवलप्मेंट का एक और उदारन हमारे सामने है भारत ने सदियों तक सस्टेनेबिलिटी को एक मोड़े के रूप में जी कर दिखाया है हम प्रगती और परियावरन को एक साथ लेकर चले है अपने उनी अनुभवों के आधार पर भारत ने विश्व को मिशन लाइफ जैसा मान भी ये विजन दिया है आज इंट्रडेशनल सोलर एलाइंज जैसे मंच सुरक्षित भविश की उम्मिद बन रहे है नालंदा उनिवर्सिटी का ये कैंपस भी इसी भावना को आगे बढ़ाता है ये देश का पहना ऐसा कैंपस है जो नेट जिरो एनरजी, नेट जिरो एमिसंस, नेट जिरो वोटर और नेट जिरो वेस्ट मोडल पर काम करेगा अपदीपो भव के मंत्र पर चलते हुए कैंपस पूरी मानवता को नया रास्ता दिखाएगा साथियो जब सिख्षा का विकास होता है तो अर्थ ववस्ता और संस्कृती की जड़े भी मजबूत होती है हम डेवलप कंट्रीज को देखे तो ये पाएंगे वो एकोनामिक और कल्चरल लीडर तब बने जब वो एजुकेशनल लीडर हुए आद दुनिया भर के स्रुडेंस और ब्राइट मैंस उन देशों में जाकर वहाँ पढ़ना चाहते हैं कभी ऐसी ही सिती हमारे यहां नालंदा और विक्रम शिला जैसे स्थानों में हुआ करती थी इसलिए यह केवल संयोग नहीं है कि जब भारत सिख्षा में आगे था तब उसका आर्थिक सामर्थभी नई उचाई पड़ था यह किसी भी राज के विकास के लिए एक बेसिक रोड मैप है इसलिए 2047 तक विश्षिद होने के लक्ष पर काम कर रहा भारत इसके लिए अपने एजुकेशन सेक्टर को उसका कायकल्प कर रहा है मेरा मिशन है कि भारत दुनिया के लिए सिक्ष्या और ध्यान का केंद्र बने मेरा मिशन है भारत की पहताम फिर से दुनिया के सबसे प्रमिनेट नौलेज सेंटर के रुप में उबरे और इसके लिए भारत आज बहुत कम उम्मर से ही अपने स्टूडेंट्स को इनोवेशन की स्पिरिट से जोड रहा है आज एक तरप एक करोर से जादा बच्चों को अटल टिंकरिंग लैप में लेटेस टेकनोलोजी के एक्स्पोजर का लाप मिल रहा है वहीं दूसरी और चंद्रयान और गगणयान जैसे मिशन स्टूडन्स में साइंस के पति रूची बढ़ा रहे हैं इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए भारत ने एक दसक पहले स्टार्ट अप इंडिया मिशन की शुरुवात की थी तब बेश में कुछ सो ही स्टार्ट अप थे लेकिन आज भारत में एक लाग तीस हजार से ज्यादा स्टार्ट अप है पहले की तुलना में आज भारत से रिकॉर्ड पैटन्ट फाइल हो रहे हैं रिसर्ट पेपर पब्लिश हो रहे हमारा जोर अपने यंग इनोवेटर्स को रिसर्ट और इनोवेशन के लिए ज्यादा से ज्यादा मौके देने का है इसके लिए सरकार ने एक लाग करोड रुपिये का रिसर्ट फंड बनाने की गोश्टना भी की है साथियों हमारा प्रयास है भारत में दुनिया का सबसे कॉम्प्रिहेंसिव और कम्प्लेट स्कीलिंग सिस्टिम हो भारत में दुनिया का सबसे एडवांस रिसर्च ओरिएंटेड हायर एजुकेशन सिस्टिम हो इन सारे प्रयासों के नतीजे भी दिखाई दे रहे पिछले कुछ सालों में भारती उनिवर्सिटी ने ग्लोबल रैंकिंग में पहले से काफी बहतर परफॉर्म करना शुरू किया है दज साल पहले क्यू एस रैंकिंग में भारत के सिर्फ नौ शिक्षा संथान थे आज इसकी संक्या बढ़कर 46 पहुंच रही है कुछ दिन पहले ही टाइम्स हायर एजुकेशन इंपेक रैंकिंग आई है कुछ साल पहले तक इस रैंकिंग में भारत के सिर्फ 13 इंस्टिटूशन से 13 अब इस ग्लोबल इंपेक रैंकिंग में भारत के करीब 100 शिक्षा संस्तान सामिल होया है पिछले दस वर्सों में आउसतन भारत में हर सब्ता एक युनिवर्सिटी बनी है भारत में हर दिन एक नई आई टी आई की स्थापना हुई है हर तीसरे दिन एक अटल टिंकरिंग लैब खोली गई है भारत में हर दिन दो नए कॉलेज बने है आज देश में प्वेंटी थ्री आयटी हैं दस साल पहले थर्टीन आयम से आज ये संख्याट प्वेंटी वन है दस साल पहले की तुलना में आज करीब तीन गुना एनके ट्वेंटी टू एम्ज है दस साल में मेडिकल कॉलेजों की संख्याभी करीब करीब दो गुनी हो गई है आज भारत के एजुकेशन सेक्टर में बड़े रिफार्म्स हो रहे हैं नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ने भारत के युवाओं के सपनों को नया विस्तार दिया है भारत की उनिवर्सिटी ने फॉरेन उनिवर्सिटी के साथ भी कॉलोबरेट करना शुरू कर दिया है इसके अलावा दिकन और वलूंगों जैसी इंटरनेशनल उनिवर्सिटी भी भारत में अपने केंपस खोल रही है इन सारे प्रयासों से भारतिये चात्रों को हायर एजुकेशन के लिए भारत में ही सर्वस्रेश्ट शिक्षा संसान उपलब्द हो रहे हैं इससे हमारे मद्यमवर्क की भी बचत भी हो रही है साथियों आज विदेशों में हमारे प्रीमियन इंस्टिटूट्स के केंपस खोल रहे हैं इसी साल अबुधावी में आईटी देली का केंपस खुला है तंजानिया में भी आईटी मद्रास का केंपस सुरू हो चुका है और गलोबल होते भारतिय सिक्षा संसानों की तो ये शुरुवात है अभी तो नालंदा उनिवर्सिटी जैसे संसानों को भी दुनिया के कौने कौने में जाना है साथियों आज पूरी दुनिया की द्रश्टी भारत पर है भारत के युवाओं पर है दुनिया बुद्ध के इस देश के साथ मदरब डेमोक्रिसी के साथ कंदे से कंधा मिला कर चलना चाहती है आप देखिए जब भारत कहता है वन अर्थ वन फैमिली एंड वन फ्यूचर तो विश्वा उसके साथ खड़ा होता है जब भारत कहता है वन सम वन वर्ल वन ग्रेड तो विश्वा उसके भविश्व की दिशा मानता है जब भारत कहता है वन अर्थ वन हेल्थ तो विश्व उसे सम्मान देता है स्विकार करता है नालंदा की ये धर्ती विश्व बंदूत्व की इस भावना को नया आयाम दे सकती है इसलिए नालंदा के विद्यार्थियों का दाईत्व और जादा बड़ा है आप भारत और पुरे विश्व का भविश्व है अमर्त काल के पतीस साल भारत के युवाओं के लिए बहुत एहम है ये पतीस वर्स नालंदा विश्व विद्याले के हर चात्र के लिए भी उतने ही महत्मपोड है यहां से निकल कर आप जिस भी छेत्र में जाएं आप पर अपनी उनिवर्सिटी के मानविय मुल्यों की मुहर दिखनी चाहिए आपका जो लोगो है उसका सम्देश हमेशा याद रखिएगा आप लोग इसे नालंदा वे कहते हैं न व्यक्ति का व्यक्ति के साथ सामंजश्च व्यक्ति का प्रकृति के साथ सामंजश्च आपके लोगों का आधार है आप अपने सिख्षकों से सिख्षिए लेकिन इसके साथ ही एक दूसरे से सिख्षिने की भी कोशिश करिए Be curious, be courageous and above all be kind अपनी knowledge को समाज में एक सकारात्मत बदलाव के लिए प्रयोग करिए अपनी knowledge से बहतर भविश का निर्मार करिए नालंदा का गवरव, हमारे भारत का गवरव आपकी सफलता से तैह होगा मुझे विश्वात है आपके ज्ञान से पूरी मानवता को दिशा मिलेगी मुझे विश्वात है हमारे युआ आने बाले समय में पूरे विश्व को नेत्रूत्व देंगे मुझे विश्वास है नालंदा ग्लोबल कौज का एक महत्वपुन सेंटर बनेगा इसी कामड़ा के साथ आप सभी का मैं रदे से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं और नितिश जी ने सरकार की तरब से पूरी मदद का जो आवान किया है उसका मैं स्वागत करता हूं भारत सरकार भी इस विचार यांत्ता को जितनी उर्जा दे सकता है उसमें कभी भी पीशे नहीं रहेगा इसी एक भावना के साथ आप सबको बहुत बहुत शुब कामना हैं धन्यवाद